नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी कटोरी वाले ब्लाउज की Stitching, जिसकी कटिंग मैं पहले डाल चुकी हूँ। तो देखिए, सबसे पहले हमें ये पल्लरों को जोड़ना है, अस्तर और जो साड़ी का कपड़ा है उसको जोड़ना है। तो देखिए, पीछे का पल्लर हमने इस तरीके से जोड़ लिया, सिलाई लगा ली है। अब ये जो तीरा है बगली का तरीके से देखिए ये तीरा भी जोड़ लिया। अब ये कटोरी है तो ये कटोरी को भी हमने जोड़ लिया है। और जोड़ते समय हमें एक बात का ध्यान रखना है, जो हुक वाली पट्टी है वो इस तरीके से आनी चाहिए और ये गला है इस तरीके से आना चाहिए। अब अस्तर के बराबर कटिंग कर लेंगे। अब ये कटिंग हो गई। अब ये देखिए नीचे का तीरा है तो इस पे भी देखिए हमने इस तरीके से सिलाई लगा ली है, इस तरीके से यहाँ पे नीचे भी और ऊपर भी अच्छे से सिलाई लगा ली। अब हम इसमें प्लेट डालेंगे, कटोरी में प्लेट डालनी है पहले। तो देखिए इसको हमें इस तरीके से रखनी है। इसके बाद यहाँ पे लेंगे हम डेढ़ इंच और इसकी लंबाई रखेंगे हम यहाँ पे तीन इंच की लंबाई रखनी है, लेकिन हम देखिए इसको यहाँ से डेढ़ इंच लेने के बाद इसको कम करते हुए इस तरीके से उतारेंगे, कम करते हुए। इससे हमारा ये शेप अच्छा आना चाहिए। अब देखिए इस तरीके से देखिए हमारी ये प्लेट डल गई। अब दूसरी साइड भी इसी तरीके से डालनी है हमें। एक कॉटन का कपड़ा है तो थोड़ा इसमें माड़ है तो इसलिए कड़क रखा है, तो दूसरी साइड भी इसी तरीके से डालेंगे। यहाँ पे कम करते हुए उतारेंगे। अब यहाँ पे बगली का तीरा है, इसको ऐसे रखना है और यहाँ पे इसको ऐसे रखेंगे, लेकिन ये तीरे में यहाँ पे जो सिलाई है इसको अस्तर के बराबर काटेंगे। यहाँ पे इसको ऐसे जोड़ेंगे नीचे की साइड से। अब देखिए यहाँ पे एक कटोरी लगा ली। अब दूसरी साइड भी हम इसी तरीके से कटोरी लगाएंगे। यहाँ से जोड़ना है ऊपर से इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पे मैं एक कपड़े को दबाते हुए एक कटोरी के ऊपर सिलाई लगा रही हूँ। अगर आप सिलाई नहीं लगाना चाहें तो नहीं लगाएं, मैं इसलिए लगा रही हूँ कि यहाँ पे कपड़ा खिंचे ना, क्योंकि कटोरी के यहाँ से कपड़ा खिंच जाता है, तो इसलिए मैं सिलाई लगा रही हूँ। अब देखिए तीरा है नीचे का, इस तरीके से, इस तरीके से हम इसको रखेंगे। यहाँ पे आगे की साइड यहाँ पे चौड़ाई होनी चाहिए तीरे में और यहाँ पे कम चौड़ाई है।
अब देखिए यहाँ पे ये तीरा भी लग गया। अब हमें हुक वाली पट्टी और काज वाली पट्टी लगानी है। अब ये पट्टी की चौड़ाई है डेढ़ इंच, तो जो हमारा सीधा हाथ है यहाँ पे हम अंदर वाली पट्टी लगाएंगे। यहाँ पे हमने अंदर वाली पट्टी लगा ली, यहाँ पे काज वाली पट्टी बनाएंगे। अब देखिए यहाँ पे कपड़े की जो चौड़ाई है वो पाँच इंच है, तो इसको डबल करके, क्योंकि ये कॉटन का कपड़ा है तो इसमें हम अस्तर नहीं लगाना है, इसको डबल करके इसके ऊपर रखेंगे इस तरीके से। यहाँ पे एक इंच ज़्यादा है, इसको अंदर की साइड ऐसे करेंगे इस तरीके से। अब इसको हम देखते जाएंगे, अंदर का कपड़ा हमारा दबना चाहिए और पट्टी भी बराबर आनी चाहिए, एक इंच तो एक इंच। अब देखिए यहाँ पे हम इसको रखेंगे ऐसे, देखिए हमारा तीरा यहाँ पे बराबर आना चाहिए। अब हमारा जो ब्लाउज है उससे हम पट्टी और गला नापेंगे। सबसे पहले तो हमें यहाँ से इसको नापना है, जो ये बगली है कि यहाँ पे बराबर आना चाहिए, और जो हुक वाली पट्टी है तो इसको नापना है हमें इस तरीके से। तो यहाँ पे भी हम गले को देखेंगे कितना गला है इस तरीके से। तो देखिए गले का जो शेप है वो बी शेप है, तो हमें भी इसमें बी शेप की कटिंग देनी है यहाँ से इस तरीके से। देखिए इसको ऐसे रख के यहाँ पे निशान लगा लिया और इसके बाद ऐसे इस तरीके से हमने ये निशान लगा लिए। अब इसमें हम पीछे का पल्ला जोड़ेंगे। तो देखिए पीछे का पल्लर है तो इसको हम पहले बराबर करके डबल रखेंगे। अब इसकी जो चौड़ाई रखेंगे वो हम ढाई इंच की रखेंगे। अगर आप दो इंच की रखना चाहें तो दो इंच की भी रख सकते हैं, और लंबाई दस इंच या नौ इंच आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। हम यहाँ पे नौ इंच की लंबाई रख रहे हैं और चौकूटा निशान, उसके बाद यहाँ से गोलाई। अब जो हमारा गला है इसको भी देखेंगे कितना है।
यहाँ से हमें इस तरीके से देखना। तो यहाँ पे देखिए बराबर आ रहा है इसका गला, तो ठीक है। अब यहीं से कटिंग कर लेंगे गले की। अब इसमें पहले पीछे की जो प्लेट है वो डालेंगे, तो इसको हमें डबल करके पहले पीछे की प्लेट डाल, तो पहले हमें पीछे की प्लेट का जो निशान है वो लगाएंगे। तो यहाँ पे हम निशान लगाएंगे, साढ़े चार इंच पे निशान लगाएंगे और इसकी लंबाई रखेंगे हम पाँच इंच। अभी दोनों साइड निशान लग गए। इसको डबल करके हमें यहाँ पे एक इंच लेना है और इसको कम करते हुए उतारेंगे। तो पहले हम यहाँ पे डबल कर लेंगे नीचे की साइड। अब दूसरी साइड भी इसी तरीके से हमें प्लेट डालनी है। अब प्लेट डालने के बाद अब इसमें जो आगे का पल्लर है वो जोड़ेंगे। इसको हमें ऐसे रखना है इस तरीके से। अब देखिए हमने शोल्डर पे सिलाई लगा ली। अब हम यहाँ पे फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। तो देखिए फिटिंग की सिलाई लगाने से पहले हमें आरोमल और इस तरीके से देखना है। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा आगे का पल्ला देखिए बड़ा हो रहा है आधा इंच, तो हम यहाँ पे तीरे पे सिलाई लगा लेंगे। ऐसा होता है, तो जो भी है वो मैं आपको समझा रही हूँ कि अगर इस तरीके से हो रहा है तो आप उसको कैसे सही करेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमने इसको कम करते हुए शेप में सिलाई लगाई है। अब इसको देखिए यहाँ से अच्छे से सिलाई लगा लेंगे। पहले हमें आधा इंच का ही कपड़ा दबा के सिलाई लगानी है। नीचे की साइड हम डबल सिलाई लगा लेंगे, ऐसे करके डबल सिलाई लगा लेंगे जिससे हमारी सिलाई निकले ना। अब दूसरी साइड भी इसी तरीके से सिलाई लगानी है, यहाँ पे ऐसे। और जो आधा इंच बड़ा हो रहा है आगे का पल्ला, उसमें देखिए हम इस तरीके से शेप में सिलाई लगा लेंगे। अब ये आधा आधा इंच हमने ये दोनों साइड सिलाई लगा ली। अब अपनी फिटिंग की सिलाई है वो लगाएंगे। तो देखिए जैसे हमारा ये यहाँ पे आगे का जो पल्लर है उसको नापेंगे कितना है। हुक वाला है, अंदर वाली पट्टी है, इसको ऐसे साढ़े आठ इंच है। तो यहाँ पे भी हुक वाली पट्टी है अंदर वाली, तो साढ़े आठ इंच पे हम यहाँ पे एक फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। इसको निशान लगाना है, इसको ऐसे करके।
अब दूसरी साइड भी ये पट्टी को छोड़ के हम यहाँ से नापेंगे इसको साढ़े आठ इंच। यहाँ पे भी ऐसे करके सिलाई लगा लेंगे। अब देखिए हमने यहाँ पे सिलाई लगा ली। अब अपनी कमर का नाप लेंगे, यहाँ से इस तरीके से कमर का नाप लेना है। ये देखिए, अब देखिए कमर भी बराबर है और चेस्ट हमने नाप ली साढ़े आठ इंच है। अगर आप इसी तरीके से छत्तीस इंच का ब्लाउज बनाना चाहें तो आप यहाँ पे नौ इंच पे सिलाई लगा लें, क्योंकि गुंजाइश तो इसमें ज़्यादा है। अब देखिए अब हम इसमें बाजू लगा लेंगे और यहाँ पे गले में पाइप लगा लेंगे। अगर आप इसमें बी गला है, अस्तर वाली अंदर वाली पट्टी लगाएंगे वो ज़्यादा अच्छी रहेगी। तो अगर आप पे अंदर वाली पट्टी नहीं आती है लगाना तो प्लीज़ आप हमारे चैनल में देख लें। ये वीडियो के नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है Tailoring in Hindi Channel, आप उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद ऊपर लिख के आएगा वीडियो, फिर आप उस पर क्लिक कीजिए तो पूरा चैनल आ जाएगा। तो पाइपिंग लगाना चाहें तो पाइपिंग लगाना सीख लें, अगर अंदर वाली पट्टी लगाना चाहें तो अंदर वाली पट्टी लगाना सीख लें। और बाजू लगाना मैंने हर तरह से बताया है। अगर आपका कपड़ा कम है तो उसमें से बाजू कैसे निकालेंगे, कैसे लगानी है, तो आप बाजू लगाना भी देख लें उसमें। तो बाजू लगाने का जो आसान और सरल तरीका है वो मैंने बाजू लगा के और कटिंग करके अलग से समझाया है, छोटी बाजू बड़ी बाजू, तो आप प्लीज चैनल में जरूर देखें। और जहाँ तक है वहाँ तक मैं यही कोशिश करती हूँ कि मैं आपको अच्छे से समझा सकूँ, आप अच्छे से सीख जाएं। और हाँ, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इससे क्या है कि हम जो भी नई वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।